अगर आपको पैसे बचाने हैं तो आपको चाहिए एक छोटी कार, लेकिन अगर आपको ज़्यादा पैसे बचाने हैं तो आपको चाहिए एक ऐसी टाटा की कार जो कि आती है आई सी एन जी टेक्नोलॉजी के साथ। और अगर आप प्राइवेट कैब सर्विस के अंदर हैं या फिर चाहते हैं कि अपनी प्राइवेट टैक्सी चलाएं, पर्सनल टैक्सी चलाएं, तो ये टाटा का जो मजबूत प्रोडक्ट है ना, ये आपके काम आ सकता है। और ये जो मेरे पास वेरिएंट है ये है ऑटोमेटिक। ऑटोमेटिक देख के डरना मत, क्योंकि ये बहुत किफ़ायती वाला ऑटोमेटिक है। टाटा ने एक ऐसा transmission बनाया है इन लेवल की गाड़ियों के लिए जो कि आपको कभी भी इन द फ्यूचर सर्विस के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं देगा। और सीएनजी की टेक्नोलॉजी ऐसी कि डुअल सिलेंडर यूज़ किया गया, आई सीएनजी की ब्रांडिंग वगैरह। और इसमें जब इसको आप बूट खोलेंगे तो अभी तक हमें क्या लगता था कि भैया सीएनजी की कार में यहाँ पे एक बड़ा सा सिलेंडर होगा, हम अपने क्लाइंट का ये छोटे मोटे जो बैग्स होते हैं ये भी नहीं रख पाएंगे, बट इसके अंदर ऐसे बैग्स काफ़ी आ सकते हैं, मतलब चार बैग आ सकते हैं इसके अंदर, ऐसे बड़ा वाला बैग एक आ सकता है। ये स्पेस मिल रहा है इंटेलिजेंस से, क्यों? क्योंकि इन्होंने सोचा कि एक सिलेंडर लगा के हम ये जगह को ख़राब कर रहे हैं, इससे अच्छा है हम इसको डुअल सिलेंडर के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं। तो जो सिलेंडर सिस्टम है, जो गैस का सिस्टम है, वो नीचे की तरफ है। और यार ये बहुत बड़े-बड़े मैसिव सिलेंडर्स हैं, जो इनकी वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा है। अगर इनमें पानी भरा जाए तो पंद्रह पंद्रह बीस बीस लीटर तक पानी आ सकता है, बट गैस इसके अंदर कम आती है क्योंकि गैस की जो वॉल्यूम होती है वो डिफरेंट टाइप की होती है। अब यहाँ पे ये जो सेफ्टी वॉल्व यहाँ पे लगे हुए हैं, ये अपने आप को ऑटो शट डाउन कर सकते हैं। आप चाहें तो उनको मैनुअली भी ऐसे करके इसको शट डाउन कर सकते हैं, और वो वाले को भी। तो ये जो ये जो दोनों वॉल्व हैं ये सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से लगाए जाते हैं। तो ये वॉल्व को आप शट डाउन कीजिए अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई कुछ प्रॉब्लम है। इनकेस कार के अंदर अगर कोई लीकेज होती है तो ये कार का ऑटोमेटिक सिस्टम इस गैस सिस्टम को अपने आप ब्लॉक कर देगा और गैस लीक नहीं होगी। और वैसे भी आप इसको खुद भी मैनुअली कर सकते हैं, बट कार इतनी ज़्यादा इंटेलिजेंट है कि अपने आप ही सेंस कर लेगी। इसके अंदर सेंसर्स लगे हुए हैं और गै-, गैस का जो फ्लो होगा ना, जो पाइपलाइन होगी, उसको अपने आप ही ब्लॉक कर देगी। इस कार की जो फ्रंट सीट्स हैं दोनों एक एवरेज इंडियन के हिसाब से मैंने एडजस्ट कर रखी है। बाकी ड्राइवर्स की हाइट अलग अलग होती है, कोई फाइव पॉइंट फाइव का भी होता है, कोई ज़्यादा भी होता है। तो यहाँ से अगर देखोगे, अगर मैं बैठता हूँ तो आगे जो स्पेस बचता है, मेरी हाइट है फाइव इलेवन, और अगर मैं पीछे बैठा हूँ तो यहाँ पे एक इंच का ही स्पेस बचता है या डेढ़ इंच का स्पेस बचता है। काफ़ी ठीक है, ऐसे करके खोल के भी बैठ सकता है बंदे, जैसे कि हम कैब्स वगैरह के अंदर बैठते हैं। और फैमिली के अंदर बैठ रहे हैं तो आपकी फैमिली के अंदर मस्ट है कि दो में बड़े होने चाहिए मैच्योर और दो बच्चे होने चाहिए, तो उसके लिए ये परफेक्ट है। पीछे बच्चे आराम से बैठे या पीछे एक बड़ा बैठे, एक बड़ा आगे ड्राइवर कार चलाए और साथ में एक बच्चा बैठे, एक बच्चा पीछे बैठे, तो उसके लिए जो स्पेस है वो परफेक्ट मिलता है। रियर पैसेंजर को थोड़ी सी सहूलियत मिली हुई है, जैसे कि ये पॉकेट्स हो गई तो यहाँ पे सामान आ सकता है, ये इस तरफ भी, इस तरफ भी है, और यहाँ पे एक छोटा सा स्पेस है जिसके अंदर छोटी मोटी चीज़ें आप रख सकते हो। और अगर आपको पीछे बैठ के फ़ोन चार्ज करना हो तो ये है ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट, इसके अंदर चार्जर लगाइए और अपना फ़ोन पीछे बैठ के ये चार्ज कर सकते हैं आप लोग। वैसे तो ये रिमोट की फॉब के साथ में आता है, बट अगर आपको इससे भी बटन नहीं दबाना था तो यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर आता है, तो की को पॉकेट में रखिए, रिक्वेस्ट सेंसर क्लिक कीजिए और बैठ जाइए अंदर। अंदर बैठ के कुछ ऐसी सी लगती है ये कार, काफ़ी क्यूट नाइस तो बना रखी है, जिस बजट पैकेज के अंदर बना रखी है। अगर डोर्स की भी क्वालिटी देख लें, यहाँ पे बटन देख लें तो फोर पावर विंडोज़, पीछे डोर लॉक वगैरह, चाइल्ड लॉक वगैरह आपको सब कुछ मिलता है। बट फ्रंट पॉकेट्स के अंदर यहाँ पे बॉटल नहीं रख सकते हो, यहाँ पे छोटी वाली बॉटल आएगी। अब सीएनजी जो कार्स होती है ना, ये भगाने के लिए तो होती नहीं, ये होती है किफ़ायती के लिए। तो इसका जो किफ़ायत जो चीज़ है वो है इसका ये इंजन, जो कि टाटा ने ऐसा इंजन किया है कि ए आर ए आई बोलती है कि इसकी ट्वेंटी एट किलोमीटर पर किलो की माइलेज है इसकी। और मेरे को जो ये माइलेज निकाल रही है वो ट्वेंटी फोर फोर की निकाल रही है, मतलब चौबीस पच्चीस किलोमीटर की माइलेज दे रही है ये कार। अब इसका जो प्राइमरी फ्यूल है वो है सीएनजी, बट इसके अंदर ऐसा नहीं कि पेट्रोल नहीं डलता, पेट्रोल भी डलता है इसके अंदर। तो पेट्रोल ये इंजन ही है पेट्रोल का जो कि सीएनजी को भी चला सकता है, बट प्राइमरी फ्यूल उसका सीएनजी रखा गया है। तो ये जो इंजन है ये 1200 सीसी का है, 1.2 लीटर इंजन है ये, और ठीक ठाक सी पावर दे देता है, सेवेंटी टू बी एच पी का पावर दे देता है, ninety five newton metre of torque दे देता है। बट फिर से वही वाली बातचीत की ये जो कार्स होती हैं ये भगाने के लिए या फिर तफरीबाजी मारने के लिए नहीं होती, ये होती है हमारी ज़रूरतें पूरी करने। कैब या फिर फैमिली के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो बूट स्पेस के अगर मैं नंबर पे आऊँ तो ये 205 लीटर का बूट स्पेस निकाल दिया टाटा ने विद सीएनजी के सिलेंडर्स के साथ। लेकिन अगर आपको देखा जाए कि इसके व्हील्स जो है तो यहाँ पे थोड़ा सा गिमिक है, तो क्या है कि ये alloy wheels नहीं है, ये हैं स्टील व्हील्स और पीछे डिस्क भी नहीं है, डिस्क आ गए। और ये जो है ना ऊपर ये प्लास्टिक की कवरिंग है, अंदर स्टील का ही रिम है और 14 इंचेस के व्हील्स है ये 175 65 आर 14। और ये जो इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है ये सिटी के हिसाब से 165 एम एम की है। तो कल ही इंसिडेंट ऐसा हुआ है कि कहीं पार्किंग नहीं मिल रही थी तो मैंने इसको फुटपाथ पे चढ़ाया, काफ़ी इतना बड़ा फुटपाथ था और ये आगे से भी चढ़ गई, पीछे से उतर भी गई, चढ़ाया उतराया, ईजिली ये हो गई। अगर इसकी मैं हेडलैम्प्स की बात करूँ तो यहाँ पे ये जो हेडलैम्प्स हैं ये प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स तो हैं, बट इसके अंदर हेलोजन है। ऐसे ही सेम ये जो फॉग लैम्प है ये जो इसके अंदर लगा हुआ है ये भी एक हेलोजन बल्ब भी लगा हुआ है। आप हेडलाइट का मेन बल्ब देखोगे वहाँ पे तो वो भी एक हेलोजन बल्ब है। अगर आपको इनको कल को इन द फ्यूचर अपग्रेड करना है तो आप इनको तीन से चार पाँच हज़ार रुपये के अंदर पूरी ये जो लाइट्स हैं आपकी छः बल्ब जो लगेंगे आपकी ये लग जाएंगे छः हज़ार रुपये के अंदर, तो ज़्यादा बड़ी ये बात नहीं है। तो जब आप इसके अंदर बैठोगे तो कुछ ऐसा सा फील आने वाला है, काफ़ी अच्छी खुला खुला सा फील है यहाँ पे, मतलब जिस प्राइस पैकेट के अंदर जो सीट के कलर्स है ना ये तो बहुत अच्छे हैं, ऐसा लगता है यहाँ पे एक सोफिस्टिकेटेड एक अच्छी वाली लग्जरी कार में बैठे हैं। बट हाँ ये स्टिकर वगैरह ना लगाए जाए तो ज़्यादा मज़ा आएगा, ये बस सिर्फ दिखाने के लिए होते हैं। एक बार एक बार इसको उतार लो तो स्टीयरिंग कुछ ऐसा सा है, स्टीयरिंग के ऊपर यहाँ पे कोई कंट्रोल नहीं है। और अगर यहाँ से इसको स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट स्टॉप बटन जो लोकेशन है वो काफ़ी अच्छी है, और स्टार्ट करूँ तो इसको यहाँ पे ये इसका इग्निशन ऑन हो जाता है। और इग्निशन के अंदर काफ़ी सारी अच्छी नॉलेज मिल जाती है, मतलब जितनी इंसान को चाहिए उतनी यहाँ पे मिल जाती है। तो यहाँ पे ऑटो आ रही है, न्यूट्रल आ रहा है, ऑटोमेटिक पे लगी हुई है, मतलब ऑटोमेटिक ही इसके अंदर transmission, तो कौन सा गियर यहाँ पे चलेगा वो दिखाएगा ये। ऊपर सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है। राइट हैंड साइड पे देखते हैं तो ये जो है ये वाला पोर्शन ये टी पी एम एस है, तो इसके अंदर टी पी एम एस भी मिल जाता है। फिर नीचे trip A, trip two, trip और बाकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आ जाती है। यहाँ पे हरमन कार्डन का एक अच्छा सा infotainment system है जिसके अंदर एंड्रॉयड ऑटो वगैरह और एप्पल कार प्ले काफ़ी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी से रिलेटेड काफ़ी इसके अंदर फीचर हैं और साउंड भी इसका ठीक ठाक है इस सेगमेंट के अंदर। अगर आप मेट्रो सिटीज़ के अंदर रहते हैं, छोटी गाड़ी चाहिए जो कि फ्यूल एफिशिएंट भी हो और मतलब टेंशन भी नहीं लेनी, कम पैसों में भी आ जाए, तो ये जो कार का ये जो transmission है ये मुझे क्यूट सा लगा। ये लो मेंटेनेंस है और नो टेंशन है, इसमें कुछ नहीं करना आपको, कोई ना तो बटन ना ना कुछ, इसको बस ऐसे ऑटो पे कर देना है। और ये न्यूट्रल है, ये है रिवर्स, रिवर्स में कैमरा ऑन हो गया। इस, इस, इस कैमरे के अंदर नाइट विजन भी है, तो कल रात को मैंने देखा कि बिल्कुल अंधेरा था और पीछे ये ब्लैक एंड वाइट फोटो दिखा रहा था और दिखा रहा था कि तुम कहाँ हो, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो मैं इसको ऑटो पे करके भी चलता हूँ। ऑटो पे करके मैंने सिर्फ और सिर्फ अभी जैसे तो ब्रेक छोड़ी है और मेरा जो पैर है इधर है, तो ऑटो में तो कोई टें, टें, टेंशन ही नहीं है ना किसी भी चीज़ की। ये कार में मुझे एक बहुत ही बढ़िया सी चीज़ लगती है कि इसके अंदर ना जो इनिशियल, जैसे मान लीजिए अभी मैं खड़ा हूँ यहाँ पे, ऐसे मैंने ब्रेक कर दिया, मैं ये ब्रेक छोड़ रहा हूँ, तो इसके अंदर ना एक टॉर्क है जो टायरों को ना काफ़ी प्रेशरफुली चलाता है। अब मैं इसका थ्रोटल देता हूँ तो, तो कुछ ऐसे चलती है कार में। थोड़ा सा साउंड तो आएगा, साउंड तो है कार के में, यहाँ पे कैबिन के अंदर भी कैबिन नॉइज़ है काफ़ी, बट पैसे बच रहे हैं हमारे, और अगर हम कैब सर्विस के अंदर हैं तो हमें इन सब चीज़ों को इग्नोर करना पड़ेगा। ये जैसे कि ये, ये देखिए, अब इतना साउंड तो आपको झेलना पड़ेगा, बट ऑटोमेटिक transmission के साथ में क्या अच्छी एक बात है इसमें कि ये काफ़ी स्मूथ है, लेकिन कहीं कभी कभार कई जगहों पे जाके जब ये गियर चेंज करेगा ना तो वहाँ पे एक हल्का सा लैग देगा, वो लैग देने के बाद में ये ब्रेक करके फिर आगे बढ़ाएगा, तो कार आपकी कंटिन्यूसली चलेगी, वो डाउन होगी फिर बढ़ेगी, डाउन होगी फिर बढ़ेगी, ऐसा ऐसा एक इसके अंदर सिनेरियो है। अच्छा ये चलो ऑटोमेटिक transmission हम टेस्ट करेंगे बाद में, एक बार ना मैं मैनुअल लगाना चाहता हूँ, ये मैनुअल में लगाता हूँ, यहाँ से ये हो गया है मैनुअल। अब मैनुअल के अंदर देखता हूँ मैं कि ये किस टाइप से इसका मैनुअल काम करता है। तो हम अभी सिटी के अंदर ही चलेंगे, तो सिटी के अंदर ही देखेंगे कि ये कार कैसे चल रही है। फर्स्ट गियर पे अब देखते हैं कि फर्स्ट गियर पे ये कार कैसे उठ रही है। कार में थोड़ी सी वाइब्रेशन हुई, लेकिन फर्स्ट गियर पे कार ने मुझे छोड़ दिया है। अब ये अपने आप इसने टू लगा दिए, और इतनी देर तक जो उसने मेरे को टाइम दिया था वो इसलिए दिया था कि गियर चेंज कर लो, अभी वो आपको ज़्यादा माइलेज मिल सकती है इससे और भी ज़्यादा। अब अब वो जैसे मैं यहाँ दिया दिखाओ, तो अगर मैं ये गियर चेंज करता हूँ ना, तो ये देखो गियर चेंज यहाँ पे हो गई। Transmission के साथ आप खेल भी सकते हो, ऐसे ऐसे करके मैंने गियर डाउन कर दिया, ऐसे करके मैंने गियर उठा दिया। अगर आपको मैनुअल transmission के तौर पे कार चलानी है, बट ये वैसा मैनुअल नहीं है जो आप सोचोगे कि एक्चुअल में मैनुअल है, मैनुअल नहीं है ये, है तो ऑटो ही, बट इसके अंदर गियर ऑलरेडी डिसाइडेड होती है। बट ये है कि आपको एक पोर्शन दे दिया है कि आप अपने हाथ से ये सब चीज़ें चेंज कर सकें, दैट्स इट, इसके इससे ज़्यादा इसके अंदर कुछ नहीं होता। तो ऑटो transmission पे जब मैं इस कार को चला रहा हूँ और जब मैं सिटी ड्राइव इसके अंदर कर रहा हूँ, मैं सिटी के अंदर ही हूँ, तो ना मेरे को छोटी कार है ये, बहुत काफ़ी छोटी कार है, काफ़ी स्लीक कार है ये, लेकिन इतनी भी छोटी नहीं है जिसके अंदर आप घुट के बैठोगे, आप खुले खुले बैठोगे। ये कार अंदर से बड़ी लगती है, बाहर से देखने के अंदर छोटी लगती है, लेकिन जैसे हैंडलिंग है, हैंडलिंग जो है इसकी वो पेपी हैंडलिंग है। अब टाटा ने इन सब चीज़ों पे काफ़ी ज़्यादा काम किया है कि मैं एक ऐसी कार बना सकूँ जो कि किफ़ायती भी हो और उसकी जो हैंडलिंग हो वो भी अच्छी हो और जो सस्पेंशन हो। अभी यहाँ पे एक पैच आएगा, उस पैच में ना ज़्यादातर ना आपको वो मिलेंगे जैसे टाइल्स लगी होती हैं, तो वो हम यहाँ पे देखेंगे। ये देखिए, अभी मैं इसको ना स्लो स्पीड पे भी दिखाऊंगा और हाई हाई स्पीड पे दिखाऊंगा। अभी यहाँ से हम जा, जाएंगे स्लो पे। सस्पेंशन मेरे को इसकी लगी कि हाँ इस लेवल के हिसाब से, और पीछे सीएनजी के सिलेंडर भी रखे हैं, तो सस्पेंशन का जो सिस्टम है वो बहुत अच्छे से मैनेज किया हुआ है। ये, ये देखो, ये ये देखो, यहाँ देखो, यहाँ पे गाड़ियाँ अच्छी अच्छी गाड़ियाँ खर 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 कर जाती हैं, खर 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 होती है, सस्पेंशन में अजीब सी आवाज़ आती है। और जबकि ऐसा नहीं है कि ये गाड़ी बिल्कुल ब्रांड न्यू है, थोड़ी बहुत चली हुई है। अब यही चीज़ मैं थोड़ी सी स्पीड स्पीड से अगर निकालूंगा, देखो यहाँ से, तब इसके अंदर वो जो टायर की घिसने की जो आवाज़ होती है वो आती है, लेकिन सस्पेंशन के मामले में कार जो है बढ़िया। अब यहाँ से हमें एक ये कट मारने वाले हैं, शार्प कट, यहाँ से हम लेफ्ट लेंगे और स्पीड है मेरी सिक्सटी, ये देखना सिक्सटी की स्पीड पे मैं ये कट मारूंगा। तो सिटी ड्राइव के अंदर जब आप इसको चला रहे हैं तो बॉडी रोल तो इन गाड़ियों के अंदर होता है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं है, बॉडी रोल है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है कि अब जैसे मैं कट मार रहा हूँ ये इतना ज़्यादा नहीं है कि आपको ये बॉडी रोल इम्बैलेंस टाइप करवा देगा या फिर गिरा देगा। ये देखिए मैं ये कट मार रहा हूँ या फिर ऐसे ऐसे करके अगर चलाऊंगा तो ऑब्वियस है कि कार मेरी इम्बैलेंस होगी, लेकिन अगर आप इसको सेंसिबली चलाते हैं एज अ फैमिली मैन या फिर एज अ ड्राइवर, कि जो ड्राइवर अपनी इन गाड़ियों से प्यार करते हैं, तो इन गाड़ियों के अंदर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है, ना हैंडलिंग के अंदर ना इनकी सस्पेंशन में। अब अगर आप इस कार से ओवरटेक करने वाला है, ठीक है, तो ओवरटेक करने में एक ये सीन है कि जैसे ही मैं ये थ्रॉटल देता हूँ तो ये कार इंस्टेंट पिकअप नहीं लेगी। थ्रॉटल जैसे आपने दिया ओवरटेक करने के लिए आपको एक सेकंड का समथिंग एक लैग मिलेगा। ये देखो, ये लैग, ये पूरा ऐसा है कुछ मिली सेकेंड्स के आसपास का है, एक सेकंड से थोड़ा सा कम है, लेकिन ओवरटेक करने के अंदर आपको ये वहाँ पे सोच सोचने पे मजबूर कर देगा कि गाड़ी आगे चलेगी या नहीं। तो जब जैसी गाड़ी आगे चलेगी वैसी इसकी पावर का आपको फील होगा। बट आप जब इंस्टेंट ये जो है थ्रॉटल देंगे तो वहाँ पे इंस्टेंट व्हील के अंदर पावर नहीं आएगी, कुछ मिली सेकंड रुकने के बाद में आएगी, लेकिन जब पावर आएगी तो फिर अच्छी खासी पावर आएगी। देखो जैसे कि अभी मैं चला रहा हूँ सिटी के अंदर, अगर सीएनजी पे आप चल रहे हैं तो भी आपको बहुत अच्छी पुलिंग पावर मिल रही है, आपको बहुत अच्छा टॉर्क मिल रहा है, साउंड थोड़ा सा मिल रहा है, नो इश्यूज। अगर आप यही जो मैं फुल थ्रॉटल दबा के चला रहा हूँ कार को, अगर आप यही हल्के थ्रॉटल के अंदर चलाएंगे ना इस कार को, अल्टीमेट। देखो अब मैं आपको चला के दिखाता हूँ लाइट थ्रॉटल में, तो थर्ड गियर लगी हुई है और मैं लाइट थ्रॉटल पे हूँ।
अब ये जो है मैं लाइट थ्रॉटल पे हूँ, अब इसको टाइम मिल रहा है, इसके कंप्यूटर सिस्टम को सोचने का मौका मिल रहा है कि अब इस कितनी स्पीड में है कार, मैं कौन सा गियर डालूँ। देखो वो फिफ्थ गियर पे आ गई, लेकिन यही अगर मैं इसको खींच खींच के चलाऊंगा तो उसको टाइम नहीं मिलेगा इतनी जल्दी जितनी जल्दी हम लोग सोच लेंगे जो ड्राइवर लोग हैं। और कंप्यूटर सिस्टम ये आइडिया नहीं लगा पाएगा कि वो कौन सी गियर के अंदर चल रहा है, उसको कौन सी गियर डालनी है। वहाँ पे जाके थोड़ा सा लैग का इशू आता है। बट अगर आप सॉफ्ट पेडल रखते हैं अपनी कार में चलाने में तो आपको इस कार से कोई इशू नहीं होने वाला। तो ये उन लोगों के लिए ज़्यादा अच्छी है जिन लोगों की एक छोटी फैमिली है और वो चाहते हैं किफ़ायत, या फिर जो लोग अभी काम करना शुरू कर रहे हैं कैब इंडस्ट्री के अंदर, या फिर जो ऑलरेडी ड्राइवर्स हैं उनको चाहिए एक ऐसी कार और टाटा का भरोसा और मजबूत सी कार चाहिए जो कि अच्छी भी हो, सेफ्टी रेटिंग में भी अच्छी आती हो। तो ये कार है उनके लिए। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके बताना, और कोई अगर पॉइंट ऑफ इंप्रूवमेंट हमारे वीडियो के अंदर लगते हैं या फिर आप नेक्स्ट वीडियो देखना चाहते हो तो यार बताया करो कमेंट करके। और ऐसे वीडियोस बनाने में थोड़ी सी मेहनत लगती है, थोड़ा सा प्यार आप भी दे दो, सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।